आई दोस्तों इस प्रॉलम के अंडरस्टेंड लेते हैं A is twice as fast as B and B is as fast as C is The journey covered by C is 42 minutes will be covered by A in ठीक है दोस्तों देखिए यहाँ पर क्या है आपको तीन यहाँ पर entity दी हुई है A, B और C इन तीनों में relationship बनाया हुआ है किसका speed का क्योंकि fast की बात कर रहा है तो speed का relationship यहाँ बनाया हुआ है The journey covered by C और C की यहाँ value दी हुई है कि journey जो cover करता है C कितनी देर में cover करता है 42 minutes में और पूछा गया है कि A कितनी देर में cover करेगा मतलब यहाँ पर A कितनी देर में journey cover करेगा मतलब A का यहाँ पर time पूछा गया है आपसे option दिएगा है नीचे minutes में ठीक है time distance और speed के case में आपको यह भी देखना जरूरी है कि time की value किस form में दी हुई है किस unit में दी हुई है आई दोस्तों इस problem को एक बारी visualize करते हैं कैसे देखें तीन entity थी में पास A, B और C ठीक है यहाँ पर इनकी speed की बात हो रही थी speed की बात हो रही थी तो speed किस relationship में है A is twice as fast as B, B is twice as fast as C तो सारी की सारी बाते C पर आके रुख जाती है तो मान लेते हैं C की जो speed है वो कितनी है वो है X, ठीक है जी, X kilometer per minute या meter per minute कुछ भी ले लीजे आप तो यहाँ पर X अभी हम ले लेते हैं क्योंकि हम यह speed की value नहीं दी हुई है, distance कितने, किस unit में मापा गया यह नहीं दिया हुआ तो इसलिए हम simple X ले लेते हैं, ठीक है, अब देखे, B क्या है, B is thrice as fast as C, B क्या है, B है thrice as fast as C, ठीक है जी, 3X हो गया, इसका मतलब B की value अब देखे, A कितना है, A is twice as fast as B, अब A क्या है, A है twice as fast as B, मतलब A की value है 6X, ठीक है न, तो यह relationship बनता है इस type के problem में, जो least, end में जो आता है, उसको आप यहाँ पर कुछ मान लेते हैं, X, और बाकी उससे drive करते हैं, बाकी A और B उस relationship से बनाते हैं, वो उससे कैसे attach हैं, ठीक है जी, यह हमने अब चीज़ एक बना ली, तीनों की value हमें single variable X के form में देखे, यहाँ मिल चुकी अब हमारे पास concept क्या होता है, अगर हम speed time distance में देखते हैं, तो the journey covered by B is 42 minutes, अब देखे, जरनी की जब बात हुई, इसका मतलब journey तीनों लोग cover करेंगे, इसका मतलब journey से क्या निकल के आता है, कि distance जो है, वो same है, और fixed distance तीनों लोग चलते हैं, अब आईए यहाँ पर concept पे द time हमें मिलता है, अब यहाँ पर distance क्या है, distance है constant, तो speed जो है, वो time से कैसा relation बनाती है, inverse relation बनाती है, ठीक है जी, तो अगर हम speed, तो speed कैसा relation बनाता है time के साथ inverse relation बनाता है ठीक है तो अब हमारे पास क्या है c की हमें चीजे given है a की हमें यहाँ पर चीजे निकालनी है तो हम क्या करेंगे जो speed है c की वो किसके inverse proportion है time के जो speed है A की वो inverse proportion है किसके time के A के time of A के यहाँ पर अब क्या करिए इसमें यहाँ ratio लगा दीजिए कैसे लगाएंगे ratio देखते हैं speed of C divided by speed of A is equal to 1 by time of C divided by 1 by time of A is equal to इसको inverse कर देंगे यह मिलेगा आपको time of A divided by time of C यहाँ पर अब value रग दीजिए speed of C कितनी थी? speed of C थी x speed of A था 6x time of A आपको निकालना है time of C दिया हुआ था 42 minutes x x cancel out हो जाएगा यह होगा 7 से तो यह आजाएगी आपकी value यहाँ पर time of A एक हो कितना time लेगा? 7 minutes, standard value minutes में दीवी थी यह इसका answer तो हो जाता है देखते है option क्या है? यह देखे option number C का correct answer है इस तरीके से दोस्तों हम इस type की problem को solve कर सकते हैं